एक वर्ड होता है हॉस्टिलिटी। इसका मतलब होता है किसी पर्सन के लिए शत्रुता या फिर किसी चीज़ के लिए शत्रुता, या फिर आप सिंपली बोल सकते हैं किसी पर्सन के लिए दुश्मनी की भावना। जैसे अगर मैं एग्जांपल लूँ, there is an open hostility between two parties. मतलब दो पार्टीज़ हैं, उन दोनों पार्टीज़ के बीच एक खुली दुश्मनी की भावना है। मतलब दोनों को पता है कि एक दूसरे के लिए शत्रुता है और आसपास के लोगों को भी पता है। There is an open hostility between two parties. एक और एग्जाम्पल है, why is there hostility between you and your friend. मतलब तुम्हारे और तुम्हारे दोस्त के बीच दुश्मनी की भावना क्यों है, या फिर तुम्हारे और तुम्हारे दोस्त के बीच शत्रुता की भावना क्यों है। Why is there hostility between you and your friend. अगला वर्ड है हमारा आउटराइट। इसका मतलब होता है कुछ है जो साफ-साफ है या फिर पूरी तरह से है, या फिर आप बोल सकते हैं कुछ किया जा रहा है या फिर कुछ है जो खुले तौर पर है। जैसे अगर मैं एग्जांपल लूँ, I think tobacco and cigarette should be banned outright. मतलब मुझे लगता है कि तंबाकू और सिगरेट पूरी तरह से या फिर खुले तौर पर बंद किए जाने चाहिए। एक और एग्जांपल है, I told her outright what I thought of her. इसका मतलब ये है कि मैं जो उसके बारे में सोचता हूँ मैंने खुले तौर पर या फिर पूरी तरह से उसे बता दिया। I told her outright what I thought of her. एक और एग्जांपल है, if you have any doubt you can tell me outright. इसका मतलब ये है कि अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में खुले तौर पर बता सकते हो। If you have any doubt you can tell me outright. अगला वर्ड है हमारा एंटाइस। इसका मतलब होता है किसी को कुछ लालच देकर कुछ काम करवाने के लिए बहलाना या फिर फुसलाना या फिर लुभाना। जैसे अगर मैं एग्जांपल्स लूँ, advertisements are designed to entice people to spend money. इसका मतलब ये हुआ कि लोगों को बहलाकर फुसलाकर उनके पैसे खर्च करने के लिए जो विज्ञापन होते हैं वो इसीलिए डिज़ाइन किए जाते हैं। Advertisements are designed to entice people to spend money. एक और एग्जाम्पल है, I entice child to have food by offering to play with him. इसका मतलब ये हुआ कि बच्चे को खाना खाने के लिए उसके साथ खेलने का ऑफ़र देकर मैंने उसे फुसलाया या फिर बहलाया ताकि वो खाना खा ले। I entice child to have food by offering to play with him. अगला वर्ड है हमारा मोरॉन। इसका मतलब होता है कोई पर्सन है जो मूर्ख है या फिर कम बुद्धि का है, उसे आप बोल सकते हैं कि वो मंदबुद्धि है या फिर मोरॉन है। जैसे अगर मैं एग्जांपल लूँ, you are a moron, you put salt in my tea. इसका मतलब ये हुआ तुम एक मूर्ख हो या फिर तुम एक मंदबुद्धि हो, तुमने मेरी चाय में नमक डाल दिया। You are a moron, you put salt in my tea.
एक और एग्जाम्पल है, you should be punished by your parents for calling your brother moron. मतलब अपने भाई को मोरॉन बुलाने के लिए या फिर अपने भाई को एक मूर्ख बुलाने के लिए या फिर मंदबुद्धि बुलाने के लिए तुम्हारे पेरेंट्स के द्वारा तुम्हें सज़ा दी जानी चाहिए। You should be punished by your parents for calling your brother moron. अगला इंटरेस्टिंग वर्ड है हमारा थ्रॉटल। इसका मतलब होता है किसी का गला घोंटना। जैसे अगर मैं एग्जांपल लूँ, I feel like throttling him, sometimes he annoys me a lot. इसका मतलब ये हुआ मेरा उसका गला दबाने का मन कर रहा है, कभी-कभी वो सच में मुझे बहुत ज़्यादा खिंचा देता है या फिर मुझे बहुत ज़्यादा परेशान कर देता है। I feel like throttling him, sometimes he annoys me a lot. One more example is here, attacker tried to throttle her with a wire in the movie. मतलब एक मूवी में देखा था मैंने, एक अटैकर ने एक वायर के थ्रू एक लड़की का गला दबाने की कोशिश की, मतलब गला घोंटने की कोशिश की। Attacker tried to throttle her with a wire in the movie. अगली हमारी एक फ्रेज़ है एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड। इसका मतलब होता है किसी लड़ाई का कारण या फिर किसी झगड़े का कारण। जैसे अगर मैं एग्जांपल लूँ, why don't you talk to him, what is the apple of discord. मतलब तुम उससे बात क्यों नहीं करते, तुम्हारे बीच जो झगड़ा है उस झगड़े का कारण क्या है। Why don't you talk to him, what is the apple of discord. एक और एग्जाम्पल है, the ancestral property became an apple of discord among three brothers. मतलब तीन भाइयों के बीच जो पैतृक ज़मीन है वो एक झगड़े का कारण बन गई। The ancestral property became an apple of discord among three brothers. अगला वर्ड है हमारा ऑब्लिवियस। इसका मतलब होता है एक ऐसा पर्सन जो आसपास कुछ भी हो रहा है उन चीज़ों से बेखबर है या फिर अनजान है, या फिर आप बोल सकते हैं कि वो कॉन्शियस ही नहीं है। For example, don't drag him into it, he is oblivious of what is happening. मतलब उसको इसमें मत घसीटो, वो जो कुछ भी हो रहा है उन चीज़ों से बेखबर है या फिर अनजान है। Don't drag him into it, he is oblivious of what is happening. एक और एग्जाम्पल है, before going to market I was seemingly oblivious to rain. मतलब मार्केट को जाने से पहले मुझे ये अंदाज़ा ही नहीं था कि बारिश हो जाएगी, मतलब बारिश होने से मैं बेखबर था। Before going to market I was seemingly oblivious to rain. अगला वर्ड है हमारा tedious. It means something is there that is boring and tired. मतलब कुछ है जो थकाऊ है या फिर उबाऊ है। जैसे अगर मैं एग्जांपल लूँ, this job is tedious but the pay is good. मतलब ये जो जॉब है वो एक थकाऊ है या फिर उबाऊ है, लेकिन जो इसकी तनख्वाह है वो अच्छी है। This job is tedious but the pay is good. एक और एग्जांपल है, having one G B RAM on mobile is such a tedious to complete any process. मतलब किसी भी प्रोसेस को पूरा करने के लिए मोबाइल में एक जी बी रैम होना ये सच में थकाऊ और उबाऊ है।
Having one G B RAM on mobile is such a tedious to complete any process. अगली हमारी एक ईडियम है be in a tearing rush या फिर be in a tearing hurry. इसका मतलब होता है कहीं जाने के लिए लेट होते समय तेज़ी से कहीं जाना या फिर शीघ्रता से कहीं जाना। जैसे अगर मैं एग्जांपल लूँ, I was late for a meeting, I was in a tearing rush, मतलब मीटिंग के लिए मुझे देर हो रही थी तो मीटिंग में जाने के लिए मैं तेज़ी से वहाँ गया। I was late for a meeting, I was in a tearing rush. एक और एग्जांपल है, let's go to station, being in a tearing rush, otherwise will miss the train. इसका सिंपली मतलब ये होगा, चलो तेज़ी से स्टेशन पर चलते हैं, नहीं तो हम ट्रेन को छोड़ देंगे या फिर हमारी ट्रेन मिस हो जाएगी। Let's go to station, being in a tearing rush, otherwise will miss the train. अगली हमारी एक ईडियम है बीट ब्लैक एंड ब्लू। इसका मतलब होता है किसी पर्सन को बहुत ही बुरी तरह से मारना या फिर किसी पर्सन की बहुत ही ज़्यादा या फिर बुरी तरह से पिटाई करना। जैसे अगर मैं एग्जांपल लूँ, He was insisting not to go to school, but his father didn't give in to his stubborn. He had been beaten black and blue by his father. मतलब वो स्कूल ना जाने के लिए जिद कर रहा था, लेकिन उसके पापा ने उसकी जिद के आगे नहीं झुके, तो वो अपने पापा के द्वारा बहुत बुरी तरह से मारा गया था या फिर पीटा गया था। He was insisting not to go to school, but his father didn't give in to his stubborn. He had been beaten black and blue by his father. एक और एग्जाम्पल है, Why did you beat your dog black and blue? मतलब तुमने अपने कुत्ते को बहुत ही बुरी तरह से क्यों मारा। Why did you beat your dog black and blue? और नेक्स्ट वर्ड इज़ बिट्रे। इसका मतलब होता है किसी को धोखा देना या फिर किसी के साथ विश्वासघात करना, मतलब किसी का विश्वास तोड़ देना। जैसा अगर मैं एग्जांपल लूँ, I never give you money now, you betrayed my trust. मतलब अब मैं तुम्हें कभी पैसे नहीं दूंगा, तुमने मेरा भरोसा तोड़ दिया या फिर तुमने मेरे साथ विश्वासघात किया। I never give you money now, you betrayed my trust. एक और एग्जाम्पल है, I trust her blindly, she can't betray my trust. मतलब मैं उस पर अंधाधुंध विश्वास करता हूँ, वो मेरा भरोसा नहीं तोड़ सकती। I trust her blindly, she can't betray my trust. So that's it guys for this video. Guys आपके लिए होमवर्क है, आपके सामने एक ईडियम है be in a tearing rush and एक वर्ड है आउटराइट। इन दोनों को मैंने इसी वीडियो में लिया है, तो मैं चाहता हूं कि आप इनके ऊपर अपने खुद के एक एक सेंटेंसेस बनाकर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए और आपके जो भी डाउट्स हैं उनको भी मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। और अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you so much for watching this video. I will catch you in the next video. Take care.